नमस्कार साथियों विदानत अकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है हम लोग फॉरेस्ट्री डिस्कुस कर रहे थे MPSFS के लिए, 36 गड के लिए, राजिस्थान के लिए और जिन भी स्टेट्स में फॉरेस्स सर्विस के एक्जाम में और आपके इस लिवस में इंक्लूड किया गया है इसमें फॉर्स्ट उनिट हम डिस्कुस कर रहे थे फॉरेस्ट की हिस्ट्री अगर आपको इसी तरह की और वीडियोज चाहिए तो आप या तो सीधे चैनल पर जाए या हमारे जो एप है मोबाइल एप वहाँ पर जाकर आप विजिट करेंगे वहाँ आपको कंटेंट मिल जाए गर आप चाहते हैं कि आपको नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहे या जो कंटेंट हम तयार करके दें institute's का content हम तयार करके दें या specific definitions का दें या question series का दें तो बहतर हो आप channel को subscribe करें subscribe करने से आपके पास time to time notification videos का आते रहेगा आपको बारवार search करके वो नहीं देखना पड़ेगा तो पिछले lectures को भी अगर आपको देखना है तो आप channel पर जाकर पिछले lectures भी दिख जाएंगा और आगे के lectures भी आपको लगातार मिलते रहेंगे start करते हम forestry हमने start किया था history हमने देखा था तो history में हमने दो lecture हमने देख लिये थे आज हम third lecture में है थोड़ा सा वापस चलेंगे पीछे देखेंगे हमने पहला plantation जो करवाया था वो connelly ने करवाया था जो पहले collector थे मालावार रेजन के collector थे और सब conservator कौन थे उप संरक्षक थे वहाँ पर चाथू मैनन यह दिखान रखेंगे हम फिर उसके बाद first जो 1854 ठीक है 1856 में पहले नियमित जो संरक्षक थे वो क्लैगहॉर्ण थे इसमें मिस हुआ है कुछ हाँ पहला जो plantation start करवाया था एफ और स्टेशन के लिए plantation start करवाया था वो जैम्स Campbell ने start करवाया था ये नाम अपन को ध्यान रखना है फिर इसके बाद हमने देखा था एक बहुत खास नाम टॉंग्या फोरेस्ट्री से related डाटरेच ब्रैंडिस डाटरेच ब्रैंडिस को किसके लिए जाना जाता है इनने book लिखी थी 1905 में 1906 में book लिखी थी 1907 में इनका निधन हो गया था 1906 में लिखा था Indian trees इनने किसके लिए जाना जाता है tropical forestry का father माना जाता है और tongia forestry का father माना जाता है scientific forestry का father माना जाता है tongia forestry और scientific forestry दोनों के बारे में हम पिछले lecture में बड़े detail में discuss कर चुके हैं अब आगे बढ़ेंगे इससे tongia forestry हो गया था अपना जिनको देखना होगा वो slide को pause करके पढ़ लेंगे समझ नहीं आएगा आप comment करेंगे या पिछली वीडियो पर जाके देखेंगे बड़े आराम से आपको समझ में आ जाएगा तसली से बड़े प्यार से वहाँ पर आपको समझाया गया है टॉंग्या की टाइप भी समझा दिया आपको टॉंग्या की डिमेरिट्स पर डिसकस नहीं कर पाए थे हम टॉंग्या की डिमेरिट्स में क्या होगा जब टॉंग्या फोरेस्टी हम स्टार्ट करें या साइंटिफिक फोरेस्टी हम स्टार्ट करें तो सबसे पहला काम होता है जो natural forest होता है उसे हम हटाते है natural forest को हटाना या आग लगाकर tongia forest हम स्टार्ट करें आग लगाएंगे तो सबसे बड़ा loss क्या होगा यहाँ पर diversity का loss होगा जो natural forest है वो खतम होगा वो diversity बनसपतियों में भी होगी और वही diversity वन्यजीब में भी होगी तो दोनों तरह के वन्यजीब, कीट, वनसपति सबी का रास होना स्टार्ट हो जाएगा तो यह इसके loss में आ जाएगा कानूनी मुद्धे होते हैं तमाम स्रम को जो सोशन है वो होने की संभावना रहती है एक ही जगे पर बहुत सारे लोग काम करते है महामारी का खत्रा रहता है जब हम डाइवर्सिटी हटा देते हैं तो महामारी जैसी समस्यां आ जाती है एक ही तोरह की फसल बड़े लंबे एरिया पर की जाती है तो वहाँ पर किसी ना किसी रोग के आने की संभावना बढ़ जाती है ये कुछ नुकसान थे इसके मिट्टी की ऊरबढ़ता भी कम होती है डाइवर्सिटी नहीं रहती है लगाता फिर आगे बढ़ेंगे 1864 उस समय पर थे गवर्नर जॉन लॉरेंस 1864 में वहाँ पर उस टाइम पर Indian Forest Department Forest Department की स्थापना की गी थी इसका order हम याद रखेंगे यहाँ से Forest Department की स्थापना की ध्यान रखेंगे फिर उसके बाद पहले जो Inspector General थे Dietrich Brands को बुलाकर यहाँ पर इंडिया लाया गया Dietrich Brands को यह वही संक्रमन दोर है जब 1857 की करांती हो चुकी थी Indians को बहुत ज़्यादा उसमें प्राव्लम ना हो उनको भी इसमें सामिल करके चला जाए तो institutional यहाँ से देखेंगे हम वो स्थाट हो रही है कहानी तो Forest Service की Forest Department की पूरी स्थापना कर दी Dietrich Brands से यहाँ पर आगे convince करने के लिए लोगों को Scientific Forestry के लिए Scientific Forestry इंडिया में स्टार्ट हो गई थी और Scientific Forestry के फादर हम डिसकस कर चुके हैं अच्छे से Dietrich Brands फिर Brands हिपसो मीटर भी एक टर्म आता है हिपसो मीटर जनरली यूज किया जाता है trees की height measure करने के लिए जो trigonometry में triangle basis पर काम करता है तो ध्यान रखेंगे height measure करने के लिए यूज किया जाता है आगे देखेंगे हम 1865 पहले department बना department बनने के बाद एक साल बाद क्या आ गया forest act आ गया अब स्थापना भी आपको समझ में आएगी 1857 की क्रांती के बाद क्या चल रहा था तो forest act यहाँ पर आया भारती 1 अधीनियम आया जिसका संसोदन 1878 में किया गया फिर उसके बाद 1927 में किया गया और फिर वर्तमान फिर उसके बाद 1980 में one selection अधीनियम लेकर आये गए थी तो इसके बारे में ये जो चीज नहीं है ये तो अपन को आगे डिसकस करना है बस sequence हमें समझना है 64 65 67 ये ध्यान रखेंगे अपन संसोदन फिर उसके बाद 18 में draft आया उसका अभी कुछ हुआ नहीं है वो भी अपनी slivers में तो आगे हम discuss करने वाले हैं बस यहाँ पर ध्यान रखेंगे 65 में सिर्फ भारती वन अधीनियम लाया गया था पहला फिर देखेंगे 1866 चंगा मंगा फॉरेस्ट अब चंगा मंगा प्लांटेशन क्या है चंगा मंगा जो नाम यहाँ पर लिया गया ऐसा लग रहा है कुछ करेक्टर्स के नाम है या फिर एवई दो बच्चों के नाम है किसी गले महले में वो खेलते हैं तो पहले इन दो करेक्टर्स के बारे में बात करें हैं तो यह बिटिस जुरेशन पर 1857 की करांती के आसपास का वो समय था वहाँ पर भारत के पंजाब प्रांट में छेड के लड़के या लूट पार्ट करके कहां चले जाओ जंगल में चले जाते थे तो वही कहानी किस की थी चंगा और मंगा की थी वो लूट पार्ट करके कुछ भी करके वो उन जंगलों में चले जाते थे तो वो जो जंगल थे वहां के लाहोर के पास वाले जंगल उन्हें इनी के नाम से जाना जाने लगा चंगा और मंगा के नाम से जाना जाने लगा और आज भी उसी नाम से जाना जाता है चंगा मंगा फोरेस्ट और वहां पर अभी पार्क भी इस्थापेट है उसका नाम भी पार्क है तो ये भारत से जुड़ा हुआ है अब अगर देखे चंगा मंगा वहाँ इनका क्या इंट्रेस्ट था तो वहाँ इंट्रेस्ट था इनका कि वहाँ पर फ्यूल बुड का उत्पादन किया जाए मुखे रूप से सीशम जलानी की लकडी की व्यवस्था करने के लिए चंगा मंगा का डिसाइड किया कि यहाँ पर जो फ्यूल बुड के लिए तो अगर हमसे पूछा जाता है पहला फ्यूल बुड के लिए प्लांटेशन कहां किया गया तो हमारा आंसर होगा चंगामंगा फॉरेस्ट में, चंगामंगा फॉरेस्ट कहां पर है, तो हमारा आंसर होगा, चंगामंगा फॉरेस्ट कहां पर है, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में चंगामंगा फॉरेस्ट है, यह पंजाब, यह इंडिया, यहां पर चंगामंगा यह जो रीजन दिख रह लगाया गया या किया गया यह माना जाता है ऐसा कहा जाता है यहां लगबग 1200 एकड़ छेत्र में plantation किया गया यह फैला हुआ है और इधन की पूर्ती के लिए इसमें plants लगाय गए थे और 1888 में यहां पर सीशम का पहली बार उतपादन लिया गया था सीशम याद रखेंगे हम किस नाम से जाना जाता है इसको rosewood के नाम से जाना जाता है इसे rosewood कहा जाता है इसके लिए जो working plan है 1871 में तयार किया गया था और जो working plan है यह question पूछा जाता है ध्यान रखेंगे आप working plan कितने समय के लिए तयार किया जाता है अब यह working plan क्या है working plan यह है कि यहां पर जो हम उतपादन करेंगे उसकी process क्या होगी उससे जो production लेना है वो किस तरह से लेंगे और number of years में हमें production लेना है तो वो किस तरह से लेंगे इसमें हम forest को लगाएंगे जिस तरह से भारत में राज्यसभा होती है हर दो साल में एक तिहाई member हट जाते हैं और एक तिहाई member आ जाते हैं वैसे ही रखा जाता है working plan कुछ इस तरह से decide किया जाता है scientific forestry में कि कुछ forest का produces हम ले रहे हैं कुछ time के बाद हम wood हटा रहे हैं या लकडी काट रहे हैं तो उसकी जगए नया plantation हम करेंगे और उसमें vegetation होगा वो तयार होगा फिर उसके दो साल या तीन साल के बाद किसी दूसरे place पर जाके हम वहां से production लेंगे और वहां पर plantation करेंगे इस तरह से rotationally हमें हर दो साल में या तीन साल में हमें production वहां से मिलता रहता है तो production भी चलता रहेगा और plantation भी वहां पर चलता रहेगा ये working plans के target होते हैं जनरली जो working plan होता है वो लगबग 10 साल के लिए बनाया जाता है ये ध्यान रखेंगे आप और ये question पूछा जाता है तो पहला जो working plan बना था ध्यान रखेंगे इंडिया में कब बना था 1871 में बना था और ये 10 साल के लिए बना था यहां पर 10 साल में उत्पादन ले लिया गया था सीशम के उत्पादन की बात करेंगे 1888 में यहां पर सीशम का उत्पादन लिया गया था एक हिस्सी पर particular part पर बढ़ेंगे हम आगे की तरफ 1867 IFS Service Start याद रखना 1864 1864 Department स्टार्ट किया और 65 में क्या किया गया पैसेट में आपके जो यह अपना 65 में क्या किया गया Department के बाद Act लाया गया जिस Act को संशोदित किया 78 में किया फिर उसके बाद संदक्षन भी लेकर रहा है वरतमान जो चल रहा है वो कौन सा चल रहा है 1927 Department बना Act लेकर आया फिर उसके बाद IFS Service स्टार्ट किया 1867 ध्यान रखेंगे बस फिर 69 में इसमें Conservator of Forest डाल दिया फिर DCF डाल दिया ACF डाल दिया तमाम पोस्ट इसमें डाल दी गई जो बिटिस गवर्मेंट में हुआ करती थी इससे पहले यहां पर क्या लिया जा रहा था स Inspector General होते थे जो Dietrich Brands को यहां पर लाके बनाया गया था ध्यान रखेंगे हम फिर 1871 1871 में इससे पहले हम डिसकस कर चुके हैं क्या किया गया बर्किंग प्लान तयार किया गया किसके लिए निलामबुर के लिए निलामबुर कहां पर है मालावार कोस्ट के पास में सबसे पहल प्लान तयार किया गया था अधार किया गया था तो एसा जर्नल भारत में पहला 1875 में प्रकासित किया गया था जिसके लिए बैडन पोवल और डॉक्टर स्लिच को स्लिच का नाम जाना जाता है एक आधी एक्जाम में इन दोनों का नाम पूछा जाता है लेकिन याद रखे हम सबसे पहला फॉरेस्ट जर्नल जो प्रकासित किया गया था इंडिया में वो था 1875 में बैडन पोवल और डॉक्टर स्लिच के द्वारा प्रकासित किया गया था तो इन दोनों का नाम इसके साथ में याद रखेंगे अब बढ़ेंगे एक महतवपूर्ण वर्स मैतवपूर्ण वर्स 1878 1878 में जो फॉरेस्ट स्कूल है उसकी स्थापना की गई थी दहरादून में फॉरेस्ट स्कूल की स्थापना अब दहरादून में क्यों की गई थी और ये एंसियन टाइम से प्राचीन काल से हम देख चुके हैं भारत में जो अधिकांस्ता घने बन दून जिसको बुला जाता है वहाँ पर नदियां मैदान में आते हैं और मैदान में आने की वज़े से नदियां उपर से उतर कर नीचे सीधे जमीन में चली जाते हैं जो जमीन में जाने की वज़े से दलदली छेतर है या नमी है जो जमीन में वो बढ़ जाती है जमीन में नमी बढ़ने की वज़े से वहाँ पर जो forest है वो अधिक मात्रा में पाये जाते हैं तो वहाँ पर कोसिस की गई कि जो इंस्टिट्यूट्स हैं वहीं पर बनाई जाएं तो 1878 में वहाँ पर forest school बनाई गया आप इस forest school को बनाकर 1884 में इसको imperial के नाम से या राजसाही स्कूल के नाम से जाना जाता था 1884 के बाद ये लेकिन 1906 में यहाँ पर एक बिल्डिंग और बनाई गई याद रखेंगे 1906 में एक बिल्डिंग और बनाई फिर इसका नाम क्या रख दिया गया forest research institute FRI जिसे वर्तमान में भी FRI के नाम से जाना जाता है जहाँ पर तमाम तरीके के research courses चलते हैं MSC वगरा तमाम courses वहाँ पर चलते हैं तो 1906 में FRI की स्थापना अगर पूछेगा 1906 में forest school के form में अगर पूछेगा 1878 में imperial में पूछे जाने की संबावना नगन्य के बराबर है या पहले किस नाम से जाना जाता था तो हम याद रखेंगे imperial के नाम से भी इसको जाना जाता था अब इसके कहानी देखें ये बहतरीन campus है भारत की बहतरीन इमारतें या बहुत अच्छी इमारतों में जाना जाने वाली इमारतें forest research institute ये ऐसी इमारतें बिना research वाले भी लोग यहाँ पर visit करते हैं इसको सिर्फ देखने के लिए tourism में रखा गया है इसका ticket लगता है देखने का और इसमें खास बात यह है इसमें जो ये जो structure है ये bricks का बना हुआ structure है और ये ऐसा structure है जो Guinness book में record है record में ये दर्ज है कि ये सबसे बड़ा स्थापत है जो bricks से बना हुआ है और अभी भी है और इतना भव्या है तो ये इतना सुंदर है जो इससे tourism में सामिल करके इससे बसूली भी की जाती है revenue भी generate किया जाता है बढ़ेंगे हम आगे अब यहां पर एक और जो नया block बनाया गया था 1906 में जिसके बाद इसको नाम क्या दे दिया गया था forest research institute नाम दे दिया गया था उसी को 1906 के बाद उसी में 1938 में जाकर एक institute इस्थाबित किया जिसे नाम दिया गया इंडियन forest college इंडियन forest college 1938 नाम दिया गया था उसको 1938 में इंडियन forest college start किया अब यहां क्या होता यहां जो IFS होते हैं इंडियन forest services से जो लोग select होते हैं UPSC से वो लोग training के लिए जाते हैं यहां पर और 1987 इंडिरा गांदी जी की death के बाद इस institute का नाम रख दिया गया था इंडिरा गांदी नेशनल forest academy यही वो academy है जो उसी campus में है इसी campus में यह बहुत बड़ा लगबग 400-400 एकड के आसपास का यह campus है पूरा इसी campus में इंडिरा गांदी नेशनल forest academy भी इस्थापित की गयी थी जिसका नाम इंडिरा गांदी जी के नाम से 1987 में रखा गया था अग हमारा अंसार होगा 1938 में कहां पर इस्थापित है यह देहरादून में इस्थापित है इंडिरा गांदी नेशनल forest academy 1987 में इसका नाम चेंज किया गया था उम्मीद है आपको clear होगा या इंडियन forest जो foresters हैं उनका जो training center है कहां पर है देहरादून में होगा आगे बढ़ेंग और असोक के समय पर हम बात कर चुके हैं elephant को लेकर लेकिन वहाँ पर जो conservation किया जा रहा था वो किया जा रहा था वो किया जा रहा था सैना की वजह से और यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान elephant की तरफ आप जाने लगा है कि elephant को बचाया जाए अगर जंगलों को बचाना है ध्यान कि जो conservation, preservation किया जाता है वो अकेले हमें उस जानवर को ध्यान नहीं रखना वो एक cycle होती है पूरी जंगल और दूसरे जीव, जन्तु, कीट वगरा सभी एक दूसरे से जुड़े रहते हैं तो target किया जाता है कि बड़े को बचा हैं छोटे अपने आप बचे रहेंगे तो यहा प्रोजेक्ट elephant है वहाँ पर किन चीजों का ध्यान दिया जाता है वहाँ ध्यान दिया जाता है जो elephants है उनके natural habitats का उनके निवास इस्थान का उनको उनका natural निवास इस्थान उपलब्द करवाने की कोशिस किये जाती है इस project के ता है दूसरा उनको corridors provide करवाई जाते हैं एक प्रोजी स्थान से दूसरे स्थान तक आने जाने के लिए आवगमन के लिए विचरण के लिए corridors provide करवाई जाते हैं जो conflict है human और elephant का दोनों का जो conflict है कि आमने सामने आ जाते हैं दोनों के हित आमने सामने आ जाते हैं उन्हें स्वधंतरता पसंद है वो बिना रोग टोग के विचरन करना चाहते हैं लेकिन मनुष्य ऐसा नहीं चाहता क्योंकि उसकी उत्पादन जो फसल है वो वेकार हो जाती है चाहिए वन की फसल हो या कृशी मैं कुछ भी फसल की हो वेकार हो जाती है तो जो conflict है इसके दायत उसको कम करने की कोसिस की जाती है ये मुख्य target में रख रखा जाता है एक और क्या है welfare ठीक है टीथ का बड़ा ध्यान रखा जाता है elephants का योकि टीथ से बहुत सारे उपकरण बनाए जाते हैं साज सज्जा के जो बहुत महंगे बिखते हैं और symbolic form में लिया जाता है और एक समय पर ये बड़ी समश्या बन गए थी South India में नाम सुना होगा वीरपण कुछ समय पहले लगबग 20 से 30 साल पहले अगर देखा जाएगा तो वीरपण ने एक बड़ा खुखार नाम हुआ करता था करनाटा कांदर प्रदेश के आसपास वाले रीजन में और वो तसकर थे किसके हाथियों के दात के तो वो 1992 में इसको भी project elephant में सामिल किया गया कि जो smuggling वगेरा चलती है हाथी के दात की उसको बंद किया जाए फिर wildlife protection act में भी हाथी को इस्थान दिया गया था लेकिन उसमें उतना फर्क पड़ा नहीं हाथी को कहां इस्थान दिया था तो वहाँ पर one ने जो जीव हैं उनको first जो schedule है यहाँ पर लिखा नहीं schedule 1 कर लेंगे हम इसको schedule 1 में हाथी को इस्थान दिया गया था अगर हम से पूछा जाता है जो elephant है उसको wildlife protection act 1972 का वन जीव संदक्शन अधिनियम में किस सूची में रखा गया तो हमारा answer होगा सूची एक में रखा गया था जो Asian elephant in research and conservation center है इंडिया में कहां पर इस्थापित कि अगया अब हाथियों का जो census है census के बारे में अगर बात करें भारत में सबसे अधिक हाती कहां पर पाये जाते हैं तो भारत में सबसे अधिक हाती करनाटक में पाये जाते हैं लगबग 649 हाती ये पिछले हाती census के according है और मद्यप्रदेश के अगर हम बात करें बहुत कम registered हा बाकी यहां पर करीडोर बनाकर आना जाना वह चलता रहता है बाकी रेजिस्ट्रड में अगर देखेंगे लगबग साथ हाती रेजिस्ट्रड हैं सेंशर में आगे बढ़ेंगे हम 1882 मदरास में क्यों चल रहा है क्योंकि मदरास में ही सबसे पहले क्या हुआ था प्लांटेशन स्टार्ट हुआ था 1842-43 में नीचे ही स्टार्ट किया गया था और भी पहले हम देखें 1790 में भी प्लांटेशन हुआ था तो टीबू सुल्तान ने मैसूर में वहीं किया था फिर 1813-1813 वो समय है जब डाइटरिज ब्रेंडिस रिटायर्ड हुए थे भारत से डाइटरिज ब्रेंडिस रिटायर्ड होकर वापस चले गए थे फिर उसके बाद वो वापस आय थे इंडिया आय थे फिर उनने बुक लिखी थी और 1883 किस तरह से याद रखेंगे हम दूसरा रखेंगे बॉम्बे नैचुरल हिस्ट्री ओफ इंडिया जो बॉम्बे नैचुरल हिस्ट्री ओफ इंडिया है उसका जो स्थापना थी वो भी 1883 में की गई थी अब इसका जो सिंबॉल है मासकाट है वो क्या रखा गया है हॉर्नमिल को रखा गया है अब ये हॉर्नमिल क्या है ये पक्षी है जो मुख्य रूप से जो ट्रॉपिकल जोन है उसके आसपास पाया जाता है भारत में South में और जो South East Asia है वहाँ पाया जाता है अफरीका में पाया जाता है इसके आसपास बाले रीजन में ये पाया जाता है तो ये था हमारा 1883 तक की कहानी इसके आगे हम discuss करेंगे next part में तो इस बाले part में यहीं पर इतना ही रखेंगे उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा ए अपना history complete हो जाएगा उसके बाद selvy culture हम लोग start करेंगे और इसी तरह से कोसिस करेंगे आपको वीडियो प्लग्द करवाते रहें questions की भी आपको वीडियो प्लग्द करवाई जाएंगी साथ में आपको वीडियो प्लग्द करवाई जाएंगी जो संस्थान है उनके भी अल अगलग से provide करवाई जाएंगे आज के लिए इतना thank you जुड़े रहें